स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Fantasy Selector पर। तो हम यहाँ पर बात करें स्कॉटलैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाले आज के इस सेकंड टी ट्वेंटी मैच की, जो कि एक बार फिर से खेला जाएगा 6 सितंबर को शाम को साढ़े छह बजे से भारत के समय के हिसाब से, लेकिन लोकल टाइम, जहां पर पहला टी ट्वेंटी मैच भी हुआ था, अब सेकंड टी ट्वेंटी मैच भी होने वाला है एडिनबर्ग के ग्रांगे क्रिकेट क्लब ग्राउंड के अंदर। वहां पर बजे होंगे दोपहर के दो, यानी कि पूरी तरह से दिन का टी ट्वेंटी मैच, जहां पर हल्के फुल्के बादल मैदान के ऊपर रहेंगे। तो जो भी टीम टॉस जीतेगी वो तो पहले फील्डिंग करने की कोशिश करेगी, लेकिन अगर विकेट यूज्ड रही, यानी कि सिमिलर पिच वो यूज की गई जहां पर पहला टी ट्वेंटी मैच हुआ, तो डेफिनेटली सेकंड इनिंग में जाकर के ये विकेट जो बैटिंग के लिए बड़ी अच्छी है, थोड़ी बहुत स्लो हो सकती है, तो यहाँ पर थोड़ी बहुत स्पिनर्स को मदद जरूर मिल सकती है। लेकिन जो पहला टी ट्वेंटी मैच देखने को मिला दोनों ही टीमों के बीच में, जो कि पूरी तरह से जैसा हमने एक्सपेक्ट किया था वैसा ही हुआ कि ऑस्ट्रेलिया ने पहले टॉस जीता, स्कॉटलैंड से बैटिंग करवाई और स्कॉटलैंड ने अच्छा रिस्पॉन्स भी किया। एक सौ चौवन रन बनाए नौ विकेट पर, जहां पर सात विकेटें पेसर्स ने लिए, दो विकेटें स्पिन को गई। पावर प्ले के पहले छह ओवर में स्कॉटलैंड ने शानदार शुरुआत की थी, छप्पन के स्कोर पर दो विकेटें उन्होंने गंवाई थी, लेकिन उसके जवाब में तो ऑस्ट्रेलिया ने धमाका ही कर दिया। पहले छह ओवर में ही पावर प्ले में एक सौ तेरह रन बना दिए, एक विकेट गिरा, जिसमें से जो इनके ओपनर थे जैक फ्रेजर मैकगर्क डेब्यूटेंट, वो तो बिना खाता खोले आउट हो गए। लेकिन उसके बाद ये टीम यही एक सौ चौवन के स्कोर को केवल नौ ओवर चार गेंद के रहते, मतलब नौ ओवर और चौथी गेंद, दसवें ओवर की चौथी गेंद पर वहां पर एक सौ छप्पन रन बना करके इस मैच को जीत गई। तीन विकेट गंवाने के बाद सात विकेट के डिफरेंस है, जहां पर एक विकेट पेस ले गया ब्रेंडन मैकमुलन, दो विकेट ले गए मार्क वाट, जिन्होंने ट्रेविस हेड और एक और खिलाड़ी को आउट किया। तो जिस तरीके से पहला वाला मैच देखने को मिला, इवन इसके पहले के और मैचेस के स्कोर कार्ड तो आप देखिए, लेकिन जो दोनों टीमें फेस करेंगी एक दूसरे को आज के इस मैच में, जैसा पिछले मैच में हुआ वही आज भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो उसको समझते हुए ये बात तो क्लियर है कि एक चीज हमको ये देखनी पड़ेगी कि पिच सिमिलर पिच है, यूज्ड विकेट है पहले मैच की, या जो है आज के इस मैच पे कोई फ्रेश विकेट मिलेगा। और वैसे भी दो पिचेस यहाँ पर रेडी की गई हैं मैचेस को खेलने के लिए, तो कुछ भी हो सकता है, यूज्ड विकेट भी हो सकता है, फ्रेश पिच भी हो सकती है। तो उसका अपडेट आपको मैं टेलीग्राम के चैनल पर और व्हाट्सएप चैनल पर दोनों जगहों पर दूंगा, और इवन इन्हीं दोनों जगहों पर आपको मैं आज के इस मैच की फाइनल टीम भी दूंगा। तो जाकर के दोनों को ज्वाइन जरूर करिए, क्योंकि टेलीग्राम पर हो सकता है कुछ दिक्कत कभी आ जाए तो आपको व्हाट्सएप चैनल पर टीम कम से कम मिल जाएगी, सारे फाइनल अपडेट्स आपको मिल जाएंगे। तो आप जाइए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या पिन कमेंट सेक्शन में दोनों जगहों पर लिंक इन दोनों ही चैनल्स का दिया होगा, लिंक्स को क्लिक करके इन दोनों ही चैनल्स पर आप पहुंचिए। व्हाट्सएप के लिए अलग लिंक है, टेलीग्राम के लिए अलग लिंक है, और पहुंचने के बाद टेलीग्राम के चैनल को नीचे के ज्वाइन बटन को क्लिक करके और व्हाट्सएप चैनल को ये फॉलो बटन को क्लिक करके और उसके बाद नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन करके यहाँ पर ज्वाइन हो जाना है और वहां पर आपको सारे अपडेट्स ले लेने हैं। फिलहाल हम आए और देखें दोनों टीमों का जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकता है, और उसमें कोई खास यहाँ पर ऐसी कुछ तो चीज है नहीं जो कि ज्यादा समझ नहीं हो चुकी। वह पहली इनिंग का जो पहली मैच का जो प्लेइंग इलेवन रहा, पॉसिबली वही प्लेइंग इलेवन आज भी खेल सकता है स्कॉटलैंड की तरफ से, जहां पर ब्रेंडन मैकमुलन और मार्क वाट ऐसे दो बॉलर हैं मेन मेन कम से कम जो चार ओवर बॉलिंग करके दे देंगे। बाकी Jack Jarvis, Charlie Castle, Jasper Davidson और ब्रैडली व्हील, ये ऐसे बॉलर हैं जिनके बीच में बाकी के ओवर्स बटेंगे। बाकी जो बारह ओवर्स होंगे ये चार गेंदबाज मिलकर के बॉलिंग करेंगे, जिसमें एक और ऑप्शन यहाँ पर इनके पास माइकल लीस का ऑफ स्पिन बॉलिंग ऑप्शन भी अवेलेबल है। और ऑफ स्पिनर हैं तो सामने के टीम में यहाँ पर देखेंगे तो ऑस्ट्रेलियन टीम में टॉप ऑर्डर पर ट्रेविस हेड के रूप में एक लेफ्ट हैंडर हैं, तो कोई बहुत ज़्यादा ऐसा है नहीं कि ये स्पिनर को कुछ ज़्यादा एडवांटेज मिले। लेकिन जो ऑस्ट्रेलियन टीम का बैटिंग ऑर्डर है काफ़ी तगड़ा, उसमें बॉलिंग को अगर आप देखें तो Sean Abbott, Xavier Bartlett, Adam Zampa और राइली मेरेडिथ, ये ऐसे चार बॉलर हैं जिन्होंने पिछले मैच में भी और आज के मैच में भी एक्सपेक्टेड बॉलिंग करेंगे पूरे चार चार ओवर की, और दो दो ओवर क्रिस ग्रीन और मार्कस स्टोइनिस लेकर के जाएंगे। बाकी बैटिंग ऑर्डर तो आपके सामने है ही, जबकि दोनों टीमों का बेंच पर कौन से प्लेयर है, ये आपके सामने ऑस्ट्रेलिया का बेंच है, ये आपके सामने स्कॉटलैंड का बेंच है। लेकिन इसमें से कूपर कॉनोली अगर खेल गए, इवन नेथन एलिस, तो तगड़े ट्रम्प रहेंगे, खास करके कूपर कॉनोली जिनको लोग इग्नोर करने वाले हैं। क्योंकि ऑस्ट्रेलियन टीम ने एक स्पेशलिस्ट स्पिनर की बात करें तो जो एडम जंपा खेल रहे थे उनके अलावा यही है, तो ये तगड़े ऑप्शन एक रहेंगे। बाकी पावर प्ले और डेथ ओवर में पहले मैच में जो ओवर्स किए बॉलर्स ने ऑस्ट्रेलिया की तरफ से और स्कॉटलैंड की तरफ से, वही बॉलर्स लगभग आज भी करेंगे बॉलिंग, तो उनके नाम भी आप power play death over bowlers के रूप में देख सकते हैं। फिलहाल आकर के आप देखिए नंबर्स, जिसमें आपने स्कॉटलैंड की तरफ से आप दे, देखना यह है कि ये जो प्लेयर्स हैं पहले मैच में कैसी परफॉर्मेंस आई, ओवरऑल कैसा रिसेंट फॉर्म रहा है, इवन इनका करियर टी ट्वेंटी के हिसाब से, हालांकि इसको मैं ज़्यादा इनिंग वाइज एनालिसिस को इस पूरे आज के इस टी ट्वेंटी मैच के लिए खास करके उतना वैल्यू दूंगा नहीं, लेकिन जैसे ऑप्शन आपको मैं बताऊं कि यहाँ पर इनके पास जैसे ब्रैडली व्हील जैसे बॉलर है तेज गेंदबाज, जैस्पर डेविडसन जैसे तेज गेंदबाज है जिनको पहले मैच में तो विकेट नहीं मिला, हालांकि इसके पहले भी बहुत अच्छे फॉर्म में ये दोनों नहीं रहे हैं, लेकिन इनका टी ट्वेंटी करियर अगर आप देखेंगे तो खास करके ब्रैडली व्हील का जो कि थोड़ा बहुत टी ट्वेंटी मैचेस खेले हुए हैं, सेकंड इनिंग में बेहतर रहते हैं, हर सोलहवीं गेंद पर विकेट लेते हैं, पहली इनिंग में केवल पच्चीस पच्चीस गेंदें ज़्यादा लग जाती हैं। जबकि मार्क वाट का भी देखेंगे तो पहली इनिंग में तेईस तो सेकंड इनिंग में केवल चौदह गेंदें लगती हैं एक विकेट चटकाने में। तो उसी तरीके से बाकी बॉलर्स का और बैटर्स का भी बैटिंग एवरेज यहाँ पर आप इनिंग वाइज देख सकते हैं और एक आइडिया ले सकते हैं अपने दिमाग में ग्रैंड लीग की टीम बनाने के लिए खास करके कौन सा खिलाड़ी कहां पर ज्यादा बेहतर रहता है जब बैटर पूरे करियर में। बाकी रिसेंट फॉर्म में जिसमें पिछले मैच में जॉर्ज मुंसी ने अट्ठाईस रन बनाए, छह रन ओली हेयर्स ने बनाए, उन्नीस की पारी खेली ब्रेंडन मैकुलन ने, बाकी जा, बाद में जाकर के एक विकेट भी लिया जैक फ्रेजर का। बाकी रिची बेरिंगटन ने तेईस रन बनाए, सत्ताईस रन बनाए मैथ्यू क्रॉस ने, सात रन बनाए माइकल लीस्क ने, तो मार्क वाट ने सोलह रन बनाने के साथ साथ दो विकेटें भी ली और तेज गेंदबाज इनके जितने भी रहे वो सारे के सारे विकेटलेस गए, जो कि बहुत अच्छे फॉर्म में भी रिसेंट टाइम में नहीं रहे हैं, ये बात भी क्लियर है। लेकिन जो बेंच इनका है जिसमें साफियान शरीफ है, क्रिस सोल है, ब्रैडली करी को तो मैंने आप, आपने देखा होगा ये खेल रहे थे जाकर के टी ट्वेंटी ब्लास्ट में, तो इनको तो आप थोड़ा सा फिलहाल इग्नोर कर दीजिए। लेकिन साफियान शरीफ और क्रिस सोल जो है इन दोनों का फॉर्म अगर आप देखेंगे तो साफियान शरीफ लास्ट मैच में दो लास्ट के दो मैच में तो नहीं चले, लेकिन ओवरऑल ये दोनों काफी अच्छे फॉर्म में हैं और ये दोनों ही अगर आप देखें तो इनका करियर भी आप यहाँ पर आपके सामने है इनिंग के बेसिस पर, तो अगर कोई खेलता है इसमें से तो डेफिनेटली काफी बेहतर ऑप्शन होंगे। बाकी भी जो प्लेयर्स है बैटर्स खास करके उसमें अगर आप देखेंगे तो रिची बेरिंगटन ठीक ठाक फॉर्म में रहे हैं, ऊपर से जॉर्ज मुंसी आपको ठीक ठाक फॉर्म में दिखाई पड़ेंगे, बाकी बैटिंग लाइनअप भी इनका बहुत अच्छे फॉर्म में नहीं है।
मार्क वाट भी अच्छे फॉर्म में रिसेंट टाइम में रहे हैं, तो ये बात तो कम से कम क्लियर जरूर है। और जब आप प्लेयर सिलेक्शन करने जाएंगे आज के इस मैच में एक बार फिर से, तो ब्रेंडन मैकमिलन सभी के टीम में रहेंगे। आज के इस मैच में जॉर्ज मुंशी का सिलेक्शन परसेंटेज आपको काफी बेहतर देखने को मिल जाएगा आज के इस मैच में एक बार फिर से। तो जॉर्ज मुंशी, ब्रेंडन मैकमिलन के अलावा आप देखेंगे तो मार्क वाट, ये सभी के टीम में रहेंगे। तो ज्यादातर लोग आज आठ और तीन का कॉम्बिनेशन बनाएंगे कि आठ प्लेयर ऑस्ट्रेलिया से, तीन प्लेयर यहाँ पर स्कॉटलैंड से। तो क्या आप इन तीनों प्लेयरों के अलावा रिची बेरिंगटन के बारे में सोच सकते हैं, माइकल लीस का क्या ऑप्शन हो सकता है आज के इस मैच ले, लिए जा सकने के रूप में। बाकी क्रिस सोल और साफियान शरीफ का तो आपको रिसेंट फॉर्म दिखाई दिया कि कितने बेहतर फॉर्म में अगर खेलते तो उनको पिक किया जा सकता है या नहीं। थोड़ा सा इसी क्वेश्चन को और आगे अपना सॉल्व करने के लिए जाएं और देखें हेड टू हेड के आंकड़े, तो सैंपल साइज तो यहाँ पर कुछ बहुत अच्छा नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा दो दो मैचेस हेड टू हेड में दोनों टीमों के बीच हुए, जिसमें पिछला मैच भी इंक्लूड है। मुंशी तो बेहतर खेले हैं, जॉर्ज मुंशी के आंकड़े अच्छे हैं, खास करके पहले बैटिंग कर दोनों ही मैच में की है। ब्रेंडन मैकमिलन के भी ओवरऑल आंकड़े अच्छे दिखाई पड़ते हैं। रिची बेरिंगटन भी दो मैच में पैंसठ रन है तो बेहतर दिखाई पड़ते हैं। मैथ्यू क्रॉस हैं। इसके बाद नीचे आएंगे तो मार्क वाट के दो मैच में चार विकेटें हैं, लेकिन बाकी ये जो तीनों तेज गेंदबाज रहे पिछले मैच में तो विकेट मिला नहीं। ब्रैडली व्हील के दो मैच में एक विकेट है, लेकिन साफियान शरीफ के यहाँ पर नंबर आपको मिलेंगे। एक मैच इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेला है, सेकेंड इनिंग की बॉलिंग की है और दो विकेट लेकर के गए हैं। तो कम से कम साफियान शरीफ का तो डेफिनेटली एक क्लियर होता है कि अच्छे ऑप्शन रहेंगे अगर खेलते हैं। बाकी वेन्यू पर जाकर के देखेंगे तो इस मैदान के ऊपर इन सभी स्कॉटिश प्लेयर्स के आंकड़े देखेंगे तो जॉर्ज मुंशी, या अगर आप देखें बेसिकली चूंकि इनका होम ग्राउंड भी है तो आंकड़े तो आपको सभी के बेहतरीन दिखाई पड़ेंगे। बयालीस का एवरेज, चालीस का एवरेज, सत्ताईस और उनतीस का बैटिंग एवरेज। मैथ्यू क्रॉस का थोड़ा सा कमजोर दिखाई पड़ेगा। नंबर्स यहाँ पर माइकल लीस के एज ए बॉलर काफी अच्छे हैं, मार्क वाट के नंबर्स काफी अच्छे हैं। और यहाँ पर देखेंगे तो क्रिस सोल के चार मैच में चार विकेट है, पंद्रह मैच में चौदह विकेट साफियान शरीफ के हैं और ब्रैडली करी इनके छह मैच में बारह विकेट हैं। तो नंबर्स तो यहाँ से भी आपको काफी मिल जाएंगे, लेकिन जैसा कि आप समझ चुके हैं ऑलरेडी कि ऑस्ट्रेलियन टीम का जो बैटिंग ऑर्डर है उसमें से कम से कम तीन बैटर्स ऊपर के वो तो आपको लेके जाने ही पड़ेंगे, और साथ ही साथ बॉलिंग में जितने भी ऑप्शन खेलेंगे, खास करके जो चार चार ओवर के बॉलर्स थे, चारों ओवर के चार बॉलर्स, वो चारों तो आपके टीम में रहेंगे, यानी कि सात प्लेयर तो कहीं नहीं गए, उनको ऑस्ट्रेलिया की तरफ से लेना ही है। अब आठवां प्लेयर क्या आप ऑस्ट्रेलिया से लेकर के जाएंगे या उसको हटा करके चौथा प्लेयर आप किसको लेकर जा सकते हैं स्कॉटलैंड की तरफ से, जिसमें आपको मैंने ऑलरेडी बता रखा है, इसका आंसर करने की कोशिश की है कि जॉर्ज मुंशी तो हैं ही, ब्रेंडन मैकमिलन और इसके अलावा मार्क वाट तो हैं ही, लेकिन मेरे हिसाब से जॉर्ज मुंशी से बेहतर ऑप्शन हो सकते हैं मार्क वाट। अगर आज के इस मैच की पहली इनिंग की बैटिंग है तो जरूर आप इनको कंसिडर करिए, या ज्यादा सेफ जाना चाहते हैं तो आप माइकल लीस्क के साथ जा सकते हैं। हालांकि ये बॉलिंग पिछले मैच में नहीं कर रहे थे, आज करेंगे जहां तक मुझे संभावना दिखाई पड़ती है। बाकी जैसा आपको मैं बता चुका हूं कि यहाँ पर ऑप्शन जबरदस्त रहेंगे, साफियान शरीफ और क्रिस सोल भी अगर खेलते हैं तो ब्रैडली करी भी, हालांकि चांसेस काफी कम है। बाकी और कोई ऑप्शन मैं सजेस्ट यहाँ से भी करूंगा नहीं। तो जो चौथा प्लेयर इस टीम की तरफ से रहेगा उसमें जो ऑप्शंस थे वो आपको मैंने क्लियर किया। और कि ऑस्ट्रेलिया की तरफ से तो कोई भी डाउट है नहीं, परफॉर्मेंस पहले मैच में क्या आई क्या नहीं आई वो कोई खास वैल्यू करता भी नहीं। मेरेडिथ ने एक विकेट लिया, दो दो विकेट ली वहां पर दोनों तेज गेंद जंपा ने और जेवियर बार्टलेट ने। सीन एबॉट ने तीन विकेट ली, कैमरन ग्रीन ने एक विकेट लिया, मार्कस स्टोनिस विकेटलेस रहे, बल्ले से आठ नाबाद की पारी खेली। ट्रेविस हेड ने अस्सी बनाए, जैक फ्रेजर डेब्यू में फेल हुए। बाकी माइकल यहाँ पर मिचेल मार्श ने बनाए उनतालीस रन और जोश इंग्लिस ने सत्ताईस नाबाद की पारी खेली। तो यहाँ से तो कोई कंफ्यूजन वैसे भी नहीं है कि कम से कम जो आप करेंगे ये तीनों टॉप के जो बैटर्स हैं इनको लेकर के जाएंगे, Sean Abbott, Xavier Bartlett, Adam Zampa और राइली मेरेडिथ। ये जो चार चार ओवर के बॉलर है इनको पिक करेंगे। हालांकि पिछले मैच में आप, आप ये भी कर सकते हैं कि राइली मेरेडिथ की जहां पर आप मार्कस स्टोनिस या तो कैमरन ग्रीन को भी अपनी टीम में सजेस्ट लेके जा सकते हैं और इवन यहाँ पर जोश इंग्लिश को भी अगर पहली इनिंग की बैटिंग ऑस्ट्रेलिया की है तो उनको भी कंसिडर कर सकते हैं। तो यही एक ऑप्शन है जिसमें आप रोटेशन कर सकते हैं। लेकिन एक और चीज है कि कूपर कॉनोली खेलेंगे, नेथन एलिस खेलेंगे या एरन हार्डी, तो इनका फॉर्म तो आपके सामने, इसमें खास करके कूपर कॉनोली बड़े अच्छे फॉर्म में है। नेथन एलिस के पिछले पांच मैच में चार विकेट है, तो थोड़ा विकेट निकालने के मामले में कमजोर है, लेकिन जो सामने टीम है उसके खिलाफ काफी जबरदस्त ऑप्शन हो सकते हैं कि नहीं, यहाँ पर तो आपको उसका आंसर मिलता ही है। लेकिन आगे बढ़ते हुए हेड टू हेड के आंकड़े देखेंगे तो यहाँ पर एरन हार्डी और कूपर तो खेले नहीं है। नेथन एलिस एक मैच में एक विकेट है, राइली मेरेडिथ का पिछले ही मैच का एक विकेट है। बाकी यहाँ पर देखेंगे तो दो ही मैच के आंकड़े मैक्सिमम आपको दिखाई पड़ेंगे, वो सब कुछ आपके सामने है, जिसमें बॉलर्स का खास करके ये जो तीनों बॉलर्स हैं वो पिछले मैच के ही आंकड़ों से आपको दिखाई पड़ेंगे। तो यहां से भी थोड़ा बहुत तो आंसर मिलता है कि कौन से और डिफरेंशियल प्लेयर हो सकते हैं, लेकिन उतना भी नहीं। लेकिन आगे बढ़ते हुए अगर आप वेन्यू का डेटा देखेंगे कि इस मैदान पर ये प्लेयर्स कैसा खेले हैं, तो वो पिछले मैच का ही आंकड़ा आपको देखने को मिलेगा ऑस्ट्रेलियन टीम की तरफ से। ये तो हेड टू हेड का आंकड़ा एक्चुअली वेन्यू का आंकड़ा अगर हम देखें कि इस मैदान पर कैसी परफॉर्मेंस आई है, तो वो जैसा आपको मैंने बताया पिछला वाला जो पहला टी ट्वेंटी मैच हुआ उसमें जो परफॉर्मेंस आई वही देखने को मिलेगा। तो जो क्लैरिटी आपको यहाँ पर मिल रही है कि आप सात प्लेयर और चार प्लेयरों का कॉम्बिनेशन बनाएं ऑस्ट्रेलिया और स्कॉटलैंड की तरफ से, या आठवां प्लेयर ऑस्ट्रेलिया की तरफ से लेके जा सकते हैं नहीं, या चौथा प्लेयर जो आप लेके जाएंगे स्कॉट स्कॉटलैंड की तरफ से वो किसको लेंगे, वो बात तो क्लियर हुई। लेकिन जो फाइनल टीम बनेगी वो भी क्लियर हमारा काफी हद तक है कि टॉस के बाद ही उसकी क्लैरिटी मिलेगी, जो कि आपको मैं टेलीग्राम के चैनल पर अपनी फाइनल टीम दूंगा, या तो टेलीग्राम के चैनल पर या तो व्हाट्सअप चैनल पर या तो दोनों जगहों पर। तो जाकर के दोनों ही चैनल्स को ज्वाइन जरूर कर लीजिए, लिंक इनका डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में मैंने दिया हुआ है। तो पूरा वीडियो देख करके इन दोनों चैनल्स को ज्वाइन करके लिंक्स की मदद से ये टीम बना करके सेव जरूर कर लीजिए। और बाकी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिलहाल ये वीडियो यहाँ पर होता है खत्म, चलते हैं, नमस्कार।